जय हैं जय भारत वंदे मात्रम मैं रविंद्र फोजी जय हैं जय भारत वंदे मात्रम मैं रविंद्र फोजी आपको याद होगा कि अभी दो दिन पहले ही ले में एक बस का एक्सिडेंट होता है और उसमें हमारे साथ जवान सहीद हो जाते हैं उसके लिए हम और पूरा देश सर्दान जली देश को है लेकिन आज कुछ सवाल खड़े हो रहे हैं कि बाई उस बस के ड्राइवर पर एफ आयर कराए गई है और जाच परताल जारी है बहुत कुछी ऐसी सोशल साइटों पर न्यूज में ऐसे चीज़ें चल रही है मैं आएक चीज कहना चाहता हूं कि हमेशा गाज गरीब पर ही गिरती है हो सकता है कि उस ड्राइवर की गलती हो या ड्राइवर का कहीं न कहीं लिंक हो लेकिन उस लिंक के अलावा और सवाल भी पैदा होते हैं वो बस इतनी पुरानी थी उसको पास किसने किया कि वह रोड पर चलेगी स्यूल में अर्टियों गेरा ने उसको पास कर दिया उसके बाद होज में इसको किसने पास किया जिसके पास भी अधिकार था कि जवानों के लिए जो गाड़ी आती है जो हमारे अफसर साहिवान बैठे हैं जिन गाड़ियों की चेक अप बगयर करते हैं वो कौन थे क्या एक एक एफाई आर उनके उपर नहीं बढ़ती है क्या सिर्फ उस गरीब ड्राइवर के उपर ही एफाई बढ़नेंगी और उसको दबा कर उसी को सजा दे दी जाएगी दिखा दिया जाएगा आतंक वादियों से मिला था फलाना था खाई में गिरते समय कूद गया यह एक हुमन टेंडेंशी है कोई भी ड्राइवर हो जब गाड़ी अगर ऐसी आलत में आती है तो ड्राइवर या तो उसको कटिंग करता है यह जम मार देता है वो कोई अलग से उसको यह नहीं कि उसका अकेले का दोस है और आदमी को अपनी जान बचाने के लिए ऐसा ही करता ह है लेकिन सबसे पहले वो उस लोगों को पर एफायर करो जिसने उस बस को पास किया हो हमारे वो अफसर जिनको जिम्मवरी मिलती है कि कानवाई के अंदर फिटनस बसों का वो देते हैं वो कौन है जो सप्लाई में खासकर जो बैठे हैं जो जवानों का रासन सडी कडी सब्जियों को पास कर देते हैं इस्टेम्प मारकर मरे हुए बक्रों कार उनका मीट आ जाता है मरे मुख्या जाते हैं वह कोड़ लोग हैं जो बैठे हैं ब्रश्ट लोग उनके उपर क्यूं नहीं सर सिवल के अलावा उस बसको पासिंग दिया था कि रूट में जाए उसके लाव सरकार को मैं कही चुका हूं कि जब मैं जेंड के में था तब से बात चल रही थी हमारी एर इंडिया यह स्पाइस जैट जिसने भी कहा था कि बसके खर्चे में हम जवानों को ला और ले जा सकत हैं तो पूरा ठेका भाई-एर दिया जाए सरकारों को इनके जिमबयर कोन है इस इन लोगों के उपर होनी चीँ है कि हर चीज में जो कमिशन नेताओं के पास अफसरों के पास अधिकारियों के पास जाता है उन लोगों को पर आप है रहा हुए जी मैं ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा हमारे जवानों को कहने चाहता हूं कि उनके साथ हर वो चुट्टी जाने और आने वाले किसी लोगों भी खाथ्षा हो सकता है करननत तोमारी भी इसी तरह मोत हो सकती है अगर तुम शीच की वाज नहीं उठाऊवे तो मैं नहीं कहता कि आप को करो लेकिन कमसे-कम इस तरह की चीज्चों को वाइरल तो कर सकते हो सरकार के अवाज चुठा सकते हो मैं ज्यादा कुछ नहीं करूँगा उन जवानों को फिर में एक बर सरदान ज़ली अरपित करता हूं जिनका कोई दोष नहीं था दूटी पर जा रहे थे और कुछ लोगों की गलती की वज़े से उन लोगों की जयान गई है उन्हों सभी जमानों को मैं सर्दांजली अर्पित करता हूं उनके परिवार परिवार को इस सद में क्यों बनने की शक्ति बजान करता हूं और बहुत शी बार हम जल्दबाजी करके जो फोटो यह जारी कर देते हैं कि वहां से बोड़ी आने में और गरवानों तक ख़बर पहुंचने में थोड़ा सा शमय लगता है तो उससे पहले थोड़ा सा वीट कर लिया करो बहुत जल्दी जो सोचल साइट पर यूटूब पर याइंट पर डाल देते हैं बीट कर लिया करो जब किसी खुद के अपने की घर की डेड़ बोड़ी आती है रहे जब पता चलता है कि क्या हालात होती है मैं फिर एक बार यह करूँगा जो हमारे अधिकारी है जो अपनी जेवों बरने के लिए इस तरह के घटिया हरकत करते हैं अपनी निजी स्वार्थ के लिए जो साइक परसारी छोड़ रहे हैं बहुत से चीजें हैं बहुत मैं कई बर बता चुका जो हैलमेट का बताया था जराली खा रहे हैं वो सब जिम्मार हैं इस मौत के और उन सब जो को एक्सपोज करना आप लोगों का काम है अगर आप नहीं करते हो तो आप भी जिम्मेवार हो उन जवानों की मौत के उतने ही दोसी आप भी हो आप देश भगतनी देश द्रोही हो अगर यह चीज़े वंदे मात्रम मैं रविंदर फोजी देश पाल जहन, जहारत बन्दे मातरब